आज दिल्ली के लोगों को मैं एक खुश खबरी देना चाहता हूँ कि कई सालों के बाद पहली बार पॉल्यूशन को लेके खुश खबर ये है कि दिल्ली में अब पॉल्यूशन बढ़ने की बजाए कम होना शुरू हो गया पिछले तीन सालों में दिल्ली में पॉल्यूशन में काफी कमी आई है और ये मैं अपने से नहीं कह रहा है ये दिल्ली पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड और सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड इन दोनों का जो डेटा है उसके बेसिस पर मैं ये कह रहा हूँ कि पिछले तीन सालों के अंदर दिल्ली में पॉल्यूशन में भारी कमी आई है Central Pollution Control Board ने 38 monitoring stations जो pollution monitoring stations हैं उनके data के आधार पे Parliament में एक report रखी है उस report में जो Parliament में आकड़े रखे गए हैं उन आकड़ों के हिसाब से 2012 से 2014 2012 2013 2014 इन तीन सालों में PM 2.5 PM 2.5 क्या है जो pollution होता है उसमें PM 10 काउंट करते हैं PM 2.5 काउंट करते हैं PM 2.5 ज्यादा महीन पार्टिकल होता है 2.5 साइज का होता है वो जादा नुक्साम दे होता है तो 2012 से 2014 के बीच में PM 2.5 एक सो चववन था दो सो दो हजार सोला से 2018 के बीच में पिछले तीन साल में 2016 2017 2018 इसमें ये घटके 115 रह गया है तो 154 से 115 25 परसेंट पर्शेंट पर्लीशन 25 पर्सेंट PM 2.5 दिल्ली का 25 पर्सेंट पर्लीशन कम हो गया 25 पर्σι कर सकते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो